हाय गाइस, स्वागत है आपको हमारे चैनल Traveller B&S में। गाइस आज हम आपके लिए पूरे अपडेट लेकर आए हैं। Oda Bridge से Kharwa Chanda तक का पूरा अपडेट लेकर आए हैं। कहाँ तक कंस्ट्रक्शन चालू हुई है, क्या क्या चीज़ बन चुका है, उसके पूरे लाइव के साथ, गूगल मैप लाइव के साथ मैं आपको टोटल डिटेल्स आज बताने वाला हूँ। सो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें, तभी आपको सारा डिटेल्स पता चल जाएगा कहाँ कहाँ तक क्या वर्क हुआ है। और गाइज आप ये देख सकते हैं, ये Oda Bridge है जो उदयपुर बांसवाड़ा हाईवे के ऊपर से बनाया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं टोटल चार ग्रिंडर है। पहले वहाँ पे ग्रिंडर कम थे, लेकिन और भी ग्रिंडर लाकर रख दिए गए हैं। हालांकि इससे ऐसा संभव हो रहा है, एक ऐसा प्रतीत हो रहा है कि हाँ इस ग्रिंडर को लॉन्च कर दिया जाएगा, लेकिन गाइस अभी तक ग्रिंडर को लॉन्च नहीं किया गया है। तो आप ये देख सकते हैं चार ग्रिंडर है, चारों ग्रिंडर को स्लाइड करके इस ब्रिज के ऊपर सिर्फ रख देना है, रख कर उसे फिट कर देना है। और जस्ट उसके बगल में आप देख रहे हैं वो आ, मीटर गेज का ब्रिज था। और गाइस वो ब्रिज इस नए वाले ब्रिज से थोड़ा छोटा है और ये नए वाला जो ब्रिज है वो बड़ा है। तो ये हम चलते हैं अब Oda Bridge से पीछे की ओर। तो आप ये देख सकते हैं Oda Bridge से थोड़ा सा पीछे हो गया तो आप यहाँ पे साफ़ सफाई कर दी गई है। और ये जो रास्ता दिख रहा है ये सीधा हाईवे के नीचे आके मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रेलवे ट्रैक डालने के लिए सारा क्लीन करके रास्ता को साफ़ कर दिया गया। और ये देख सकते हैं यहाँ पे ये सारे क्रशर हैं जो गिट्टी है जो रेलवे ट्रैक में डाले जाते हैं। इसका मतलब है कि यहाँ पे ट्रैक डालने ही वाला है। अब सारा चीज़ यहाँ पे सामान लाकर रख दिया गया है। और आप ये देख सकते हैं जितने भी अभी ट्रैक का जो एरिया है जहाँ से ट्रैक डाली जाएगी, सारे ट्रैक के एरिया को क्लीन करके कंप्लीट कर दिया गया है। और साथ साथ में जो गिट्टी बिछाई जाए गिट्टी को भी जगह देख देख कर कहीं पर रख दिया गया है। और क्या ये देख सकते हैं ये एक छोटा सा एक पुलिया टाइप का है। एक्चुअली दोनों साइड से पहाड़ है, छोटे छोटे पहाड़ थे, तो पहाड़ को कटिंग करके बीच से एक ब्रिज टाइप का, छोटा सा ब्रिज टाइप का बना दिया गया है यहाँ से रेलवे को पास होने के लिए। और आप देख सकते हैं अब हम और भी पीछे की ओर चलते हैं। अब हम टनल नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। टनल नंबर तीन की जहाँ शुरुआत होती है उस द्वार से चलते हैं। और हम और भी tunnel number one, tunnel number two, Kharwa Chanda, earthwork का जो फीलिंग चल रहा था, सारे डिटेल्स हम बताने वाले हैं आपको। तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर बने रहें। तो ये देखिए ये टनल नंबर तीन की शुरुआत हो रही है, मतलब ये टनल नंबर तीन की इधर शुरुआत है। अगर आप Ahmedabad से आओगे तो ये टनल नंबर तीन की शुरुआत हो जाएगी। तो आप ये देख सकते हैं कि ये टनल नंबर तीन की यहाँ से शुरुआत है। और ये बहुत बड़ा ब्रिज टनल नंबर टनल है जिसके आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। बहुत बड़ा टनल है जो पहाड़ को कटिंग करके बनाया गया है। आप इसका अंदाज़ा अभी आपको लग सकता है कितना बड़ा है, आप ये देख सकते हैं इस वीडियो में। तो ये देखिए टनल नंबर तीन से ट्रेन गुजर के टनल नंबर टू की तरफ जाएगी अगर आप Ahmedabad से आते हैं तो। तो सबसे जब आप Ahmedabad से आओगे उदयपुर की ओर तो सबसे पहले आपको टनल नंबर तीन पड़ेगा। ये टनल नंबर तीन का व्यू देखो आप, ये इसका एंट्री पॉइंट है और ये देखो एग्जिट पॉइंट आपको मैं दिखाने वाला हूँ। ये रहा एग्जिट पॉइंट टनल नंबर तीन का, ये देख सकते हैं आप। और टनल नंबर तीन का अंदर का कंस्ट्रक्शन हो गया है, लेकिन पूरी तरह से रिपेयरिंग और उसका जो मेंटेनेंस है वो अच्छी तरह से नहीं हुआ है, फिनिशिंग कार्य नहीं हुआ है। बाकी जो भी वाइट रंग से पेंट कर दिया गया है फ़िलहाल अभी, लेकिन जो भी फिनिशिंग वर्क थी टोटली तरह से वो सारा फिनिशिंग वर्क नहीं हुआ है। और आप ये देख सकते हैं, और अब हम ये देख सकते हैं ये जो है ना, ये कुछ कंस्ट्रक्शन प्लांट है, जैसे बालाजी वगैरह कंस्ट्रक्शन, जब मैं गया था तो बालाजी कंस्ट्रक्शन वहाँ पे वर्क चल रही थी और भी कंस्ट्रक्शन प्लांट है। और ये देख सकती है ओल्ड जावर टनल है, हाँ ये ओल्ड जावर टनल है। और यहाँ पे ये जो आपको ये सब जो छोटे-छोटे झोपड़ी टाइप की दिख रही है, ये यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क के वर्कर भी रहते हैं। जैसे बहुत सारे कंस्ट्रक्शन हैं, बालाजी कंस्ट्रक्शन तो अभी चल रहा है यहाँ पे। और अब और हम पीछे की ओर आते हैं तो यहाँ देख सकते हैं कि सारा जगह साफ सफाई करके ट्रैक बिछाने का कार्य के लिए तैयारियाँ की जा रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप आ, कुछ कंस्ट्रक्शन भी चालू है, तो आशा है कि जल्दी पूरा होगा। अब वर्क हुआ है, जब भी अब जितना भी टाइम लग जाए गवर्नमेंट को तो इसे पूरा करना ही करना है। और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे बागडोर ब्रिज की ओर हम लोग आ गए, बागडोर Railway Bridge, जिस पे भी ग्रिंडिंग लॉन्चिंग नहीं हुआ है, ग्रिंडर को लॉन्च करना बाकी है, लेकिन पुल बन के तैयार है। सिर्फ यहाँ पे ग्रिंडर को लॉन्च कर देंगे तो ये टनल नंबर दो से कनेक्ट हो जाता है। आप ये देख सकते हैं ये बगवा ब्रिज से जो इधर वाला पॉइंट है वो टनल नंबर दो से कनेक्ट है, मतलब आप ब्रिज से इंटर करोगे तो टनल नंबर टू के अंदर इंटर कर जाओगे। तो ये काफ़ी फॉरेस्ट का एरिया है गाइज, आप यहाँ पे अकेले कभी ना जाएं क्योंकि ख़तरों से भरा ये सफ़र है और यहाँ पे बहुत सारे जंगली जानवर रहते हैं, तो अकेले जाना यहाँ पे बहुत पॉसिबल है, कभी कोई कभी भी कोई भी जानवर आप पे अटैक कर सकता है। और ये देख सकते हैं ये पूरी तरह से टनल वन टनल टू का एरिया है, ये पूरी तरह से टनल का एरिया है और ये पूरी तरह से बहुत बड़ा जंगल एरिया है ये। और यहाँ पे कुछ अर्थ वर्क का फीलिंग का वर्क चल रहा था, ये देख सकते हैं यहाँ पे अर्थ वर्क का कुछ काम चल रहा था, तो ये भी काम भी पेंडिंग में है, इसको भी कंप्लीट नहीं किया गया है।
देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों साइड से जो वाल है, वाल को खड़ा कर दिया गया है, लेकिन जो बीच में जो कनेक्शन किया जाएगा वो अभी कनेक्शन किया नहीं गया है। अब पता नहीं इसे कब किया जाएगा। आप हम और पीछे की ओर आते हैं तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे आ, कुछ लोग भी रहते हैं यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के लिए, आ, कुछ इंजीनियर्स वगैरह भी रहते हैं यहाँ पे रेलवे के, जो भी कॉन्ट्रैक्टर लिया है इसे उसके इंजीनियर्स यहाँ पे रहते हैं। और मैं पीछे की ओर चलता हूँ। अब हम चलते हैं Kharwa Chanda Railway Station की तरफ। आप ये देख सकते हैं कि ये बहुत मतलब बहुत घना जंगल है ये, और घने जंगल से जब ट्रेन गुजरेगी तो काफ़ी खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा और काफ़ी यादगार सफ़र रहेगा। जो भी यहाँ पे फर्स्ट ट्रेन का जो सफ़र करेगा काफ़ी बहुत अच्छा रहेगा। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई अभी वर्क नहीं हुआ है, सिर्फ यहाँ पे सफाई कर दी गई है जिस पे ट्रैक डाला जाएगा। और मेनली जो लाइन है वो कारवा चंदा तक ही बिछाया गया है। उदयपुर से उमाड़ा Railway Station कंप्लीट है, Kharwa Chanda Railway Station भी कंप्लीट है। और ये देख सकते हैं ये भी अर्थ वर्क का फीलिंग चल रहा है। ये Kharwa Chanda Railway Station से तीन या चार किलोमीटर के बाद आओगे तो अर्थ वर्क का एक फीलिंग चल रहा था। ये अर्थ वर्क का फीलिंग भी अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। इस अर्थ वर्क का फीलिंग गाइज मैं इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में जाकर। इससे और भी पीछे आते हैं तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको कुछ थोड़ा अलग नज़ारा देखने को मिलेगा। इस रूट पे देख सकते हैं ये Kharwa Chanda से थोड़ा सा आगे का रूट है। Kharwa Chanda Railway Station से थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो यह देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन दिख रहा है। हाँ गाइस यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन दिख रहा है। ऐसा लग रहा है यहाँ पे जैसे रेलवे की लाइनें बिछाने के लिए प्रोग्रेस में है। मतलब यहाँ पे साफ़ सुथरा करके पूरी तरह से कर दी गई है। और आप यहाँ देख सकते हैं जब हम लोग Kharwa Chanda Railway Station के अंदर इंटर कर गए, ये गाइस ये Kharwa Chanda Railway Station है और इसका भी ऑलरेडी वीडियो मैंने बना चुका है। ये काफ़ी खूबसूरत Railway Station है और मतलब काफ़ी बड़ा Railway Station है और अच्छा लगता है इस Railway Station को। आप जब देखोगे इसके ऑलरेडी वीडियो है, आप देख सकते हैं। और इधर का जो एरिया है वो काफ़ी घना एरिया है, जंगल का एरिया है, बहुत सारे नाले भी हैं, छोटे-छोटे तालाब भी हैं। तो तालाब को क्रॉस व्रॉस करने के लिए बहुत सारा छोटे नाले और ब्रिज का भी उद्घाटन किया गया है, ब्रिज का, का भी निर्माण किया गया है। तो आप अब हम चलते हैं Kharwa Chanda Railway Station से उमाड़ा रेलवे Umra Railway Station की ओर। क्या तक क्या क्या भी प्रगति है आप ये देख सकते हैं। ये एक ब्रिज है, ब्रिज का निर्माण किया गया है। ये एक छोटा सा नीचे नाला टाइप का है, तालाब टाइप का है और इसके ऊपर से कनेक्शन करने के लिए एक छोटा सा ब्रिज का निर्माण कर दिया गया है, जो ये उमड़ा Railway Station के रूट और Kharwa Chanda Railway Station की रूट को कनेक्शन करता है। तो गाइस अब हम उमड़ा Railway Station की ओर चलते हैं और देखते हैं क्या क्या प्रगति रेलवे ने की है और क्या क्या चीज़ों का निर्माण किया है। तो आप ये देख सकते हैं छोटे छोटे ब्रिज का निर्माण कर दिया गया है। और हालांकि ये एरिया थोड़ा डेवलप्ड है, जैसे आप अम्बुआ की तरफ आओगे ये अम्बुआ गांव में आ जाता है। तो अम्बुआ गांव से थोड़ा सा आगे पैसिफिक हॉस्पिटल का भी शुरुआत होती है। तो मतलब उमड़ा Railway Station से आप जब आगे आओगे तो थोड़ा सा वो डेवलप्ड सिटी है, वहाँ पे कॉलेज भी हैं। उमड़ा Railway Station के पास अरावली कॉलेज हैं, बहुत सारे कॉलेज हैं। तो आप देख सकते हैं उमड़ा Railway Station की तरफ का ये रूट है। ये देख सकते हैं एक यहाँ भी ब्रिज का निर्माण किया गया है। ये देख सकते हैं ये ब्रिज भी काफ़ी बड़ा ब्रिज है, जो उमड़ा Railway Station और Kharwa Chanda Railway Station का जो कनेक्शन पॉइंट है उसका ये मिड पॉइंट है और दोनों गांवों को ये कनेक्ट करता है। और क्या ये पूरी तरह से अरावली रेंज का फॉरेस्ट है और ये काफ़ी तरह से फॉरेस्ट एरिया है। और ये जो उमड़ा Railway Station की जब शुरुआत होने वाली है, ये अम्बुआ गांव को क्रॉस करोगे, जब आप Kharwa Chanda से आओगे तो अम्बुआ गांव आएगा, अम्बुआ गांव को क्रॉस करोगे तो आप उमड़ा Railway Station होगे। उमड़ा Railway Station से आपको पता है, उसके बाद Udaipur Railway Station स्टार्ट हो जाता है, जो काफ़ी बगल में है। उमड़ा Railway Station से Udaipur Railway Station काफ़ी बगल में है, वहाँ पे रिजर्व में ट्रेन लगाया जाता है। और आप ये देख सकते हैं, मैं यहाँ पे ये जो ब्रिज का निर्माण किया गया है, पुल पुलिया का निर्माण किया गया है। और जब आप उमड़ा Railway Station की तरफ आओगे तो वहाँ पे काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है कि वहाँ पे जो रेलवे का जो लाइन बिछाया गया है वो एक तरह से कह सकते हैं अंडरग्राउंड है, मतलब पहाड़ को कटिंग करके और पहाड़ के जस्ट नीचे से निकाला गया है। तो काफ़ी खूबसूरती नज़ारा वहाँ को देखने का मिलता है। और ये देख सकते हैं गाइस, ये पैसिफिक हॉस्पिटल है जो अम्बुआ गांव में आता है। पैसिफिक हॉस्पिटल है या अम्बुआ हाईवे भी है, यहाँ पे अम्बुआ रोड है। ये पैसिफिक हॉस्पिटल है। पैसिफिक हॉस्पिटल देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी प्रगति है यहाँ पे गांव के लोगों के लिए, शहर से भी लोग यहाँ पे दिखाने आते हैं। अब फाइनली हम लोग उमड़ा Railway Station की ओर इंटर कर चुके हैं। आप ये देख सकते हैं उमड़ा Railway Station फाइनली आ चुका है।
और ये आपको पता है कि यहाँ चार ट्रैक लाइन Railway Station है। Railway Station के चार ट्रैक गुजरे हैं यहाँ से। और इसके बगल में अरावली कॉलेज है, आर आर डेंटल कॉलेज भी है, तो काफ़ी प्रगति वाला एरिया है। तो गाइज आप इसी तरह हमारे वीडियो को देखते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और Subscribe भी करें। और मैं कोशिश करूँगा आपके लिए और वीडियो बनाने के लिए।